आज हम डिस्कस करेंगे important current affairs of twelfth July 2020 जो गवर्नमेंट एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। आपने अभी तक अगर Zee TV education and exam का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम हर रोज़ इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स आपके सामने लाते रहेंगे। डेली अपडेट्स के लिए आप हमारा telegram group भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। किस राज्य ने कला, शिल्प और हथकरघा क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए फ्लिपकार्ट के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? इसका सही उत्तर है कर्नाटक। फ्लिपकार्ट और कर्नाटक सरकार के सूक्ष्म, लघु और मध्यम वर्ग एमएसएमई और खान विभाग ने ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के माध्यम से बाजार पहुंच प्रदान करके कर्नाटक के कला, शिल्प और हथकरघा क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। म्यूचुअल फंड के विनियमन और विकास से संबंधित मामलों पर सेबी द्वारा गठित सलाहकार समिति की अध्यक्षता कौन करता है? इसका सही उत्तर है उषा थोरात। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी भारत में प्रतिभूति और कमोडिटी बाजार के नियामक ने पांच नए सदस्यों को शामिल करके म्यूचुअल फंड उद्योग के विनियमन और विकास से संबंधित मामलों पर सलाह देते हुए समिति का पुनर्गठन किया है। नई 20 सदस्यीय समिति की अध्यक्षता भारतीय रिजर्व बैंक की पूर्व डिप्टी गवर्नर उषा थोरात द्वारा की जाएगी। यूनाइटेड किंगडम में आयोजित होने वाली आभासी सम्मेलन इंडिया ग्लोबल वीक 2020 का विषय क्या है? सही आंसर है the revival India and a better new world. United Kingdom में इंडिया ग्लोबल वीक 2020 का 20 नाम का तीन दिवसीय आभासी सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है। सम्मेलन का विषय the revival India and a better new world है। सम्मेलन के पहले दिन का उद्घाटन भाषण भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जाएगा। सम्मेलन में लगभग 250 अंतर्राष्ट्रीय वक्ताओं द्वारा संबोधित किया गया और इसमें 5000 प्रतिभागी शामिल होंगे। उपयोगी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना चावल गेहूं किस अधिनियम के तहत लाभार्थियों को प्रदान किया जाता है? इसका सही उत्तर है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम। मार्च 2020 में केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना की घोषणा की। इस योजना के तहत अप्रैल से जून तक निःशुल्क 5 किलोग्राम चावल गेहूं प्रति व्यक्ति राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत लाभार्थियों को प्रदान किया जा रहा है। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इस योजना को नवंबर 2020 तक आगे बढ़ाने की मंजूरी दी है।
एक कर्मचारी जो पंद्रह हजार रुपए तक का मासिक वेतन कमाता है, उसे अनिवार्य रूप से किस योजना में शामिल होना है? इसका सही उत्तर है कर्मचारी भविष्य निधि। एक कर्मचारी जो पंद्रह हजार रुपए तक मासिक वेतन कमाता है, उसे कर्मचारी भविष्य निधि योजना में शामिल होना अनिवार्य है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने ईपीएफ के 24 परसेंट के योगदान को मंजूरी दी है, यानी 12 परसेंट के कर्मचारियों की हिस्सेदारी और 12 परसेंट के नियोक्ता के शेयर अगस्त 2020 तक के तीन महीनों के लिए। आत्मकीकरण योजना के तहत सरकार ने पहले 24 परसेंट योगदान करने का प्रस्ताव दिया था। इस पर सरकार को 4680 करोड़ रुपए खर्च होंगे। आपसी डेटा विनिमय के लिए केंद्रीय संगठन ने केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। इसका सही उत्तर है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड पर। केंद्रीय प्रत्यक्ष पर बोर्ड केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी और भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी ने आपसी डेटा विनिमय के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। दोनों संगठन अपने अपने डेटाबेस में उपलब्ध आवश्यक जानकारी को स्वचालित और नियमित आधार पर साझा करेंगे। इसके अलावा पहल के लिए एक डाटा एक्सचेंज संचालन समूह का संगठन का गठन किया गया है, जो डेटा विनिमय स्थिति का समीक्षा करेगा। भारत और अमेरिका के बीच व्यापार साझेदारी को बढ़ावा देने के लिए न्यू जर्सी में किस ट्रेड एसोसिएशन ने एक मंच शुरू किया है? इसका सही उत्तर है NASSCOM. National Association of Software and Services Company NASSCOM ने न्यू जर्सी में NASSCOM launch pod launch pod launch किया है। यह म, यह मंच भारत और अमेरिका के बीच सीमा पार व्यापार को बढ़ावा देना चाहता है और दोनों क्षेत्रों के बीच प्रौद्योगिकी आधारित प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई नैशकॉम की सदस्य कंपनियों को हाथों हाथ प्रशिक्षण, साइट चयन में सहायता, सरकारी नियम और कर योजना आदि मिलेंगे। उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे हॉकी इंडिया जुलाई 2020 के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। इसका सही उत्तर है Gyanendro Ningomba. Hockey India H I ने अपने कार्यकारी बोर्ड की बैठक में मणिपुर के ज्ञानेंद्रो मिगम का नाम लिया, जो महासंघ में वरिष्ठ उपाध्यक्ष थे, जो कि मोहम्मद मुश्ताक अहमद द्वारा व्यक्तिगत और पारिवारिक प्रतिबद्धताओं के कारण 7 जुलाई 2020 को समाप्त होने के बाद सितंबर 2022 तक अध्यक्ष पद पर बने रहे। किस देश के बटालियन इकाई ने लेबनान के पर्यावरण पुरस्कारों में वार्षिक संयुक्त राष्ट्र अंतरिम बल जीता है? इसका सही उत्तर है भारत। लेबनान में संयुक्त राष्ट्र अंतरिम बल मिशन के प्रमुख और बल commander major general Stefano Del Colonel ने सात मिशन संस्थानों को यूएनआईएफआईएल के वार्षिक पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया। यूएनआईएफआईएल के साथ तैनात एक भारतीय बटालियन को पर्यावरणीय योगदान के लिए पहली बार घोषित किया गया है। मिशन के क्षेत्र के भीतर पर्यावरणीय उपलब्धियों को पहचानने के लिए यूएनआईएफआईएल द्वारा 4 दिसंबर 2019 को वार्षिक पुरस्कार लॉन्च किया गया था।